हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। आज की इस वीडियो में आपको मिलेंगे कुछ ऐसे यूज़फुल टिप्स जिससे आप बेकार सामान समझकर फेंक देते हैं, उन्हीं का हम कैसे रीयूज़ कर कर अपने घर के कामों को आसान कर सकते हैं। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और फ्रेंड्स कमेंट करके ये भी बता दें कि आपको इनमें से कौन सी टिप्स ज़्यादा पसंद आई, तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। तो चलिए बिना देर की वीडियो शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। यहाँ देखिए हमारा पहला टिप्स होगा साड़ियों को लेकर। और हमारे पास इतनी साड़ियाँ हो जाती है कि इनको रखने के लिए कवर भी कम पड़ जाते हैं, क्योंकि इस तरह की जो हेवी वाली साड़ियाँ होती है, अलग अलग कपड़े की होती है, वर्क की होती है, तो इनको हम अगर इस तरह के कवर में ना रखें तो ये साड़ियाँ ख़राब हो जाती है। और फ्रेंड्स अगर ज़्यादा साड़ियाँ हो तो ये हमारे कवर भी कम पड़ जाते हैं। तो इनको हम ठीक तरीके से कैसे रखें ताकि साड़ियाँ क्या है ख़राब भी ना हो और इनका जो वर्क है वो एकदम नया फ्रेश बना रहे। तो फ्रेंड्स आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया टिप बताऊंगी। ना तो आपको इसको खरीदने के लिए कोई पैसे की ज़रूरत होगी, ना ही कोई सिलाई की। तो देखिए फ्रेंड्स हमारे पास पेटीकोट बहुत ज़्यादा होते हैं, एक्स्ट्रा में रहते हैं, जैसे कि भी नया होता है तो भी हम क्या करते हैं उनको रख देते हैं, तो बहुत लंबे टाइम तक वो ऐसे ही पड़ा होता है। तो क्यों ना हम इसको एक कवर बना लें और जिससे हमारी ढेर सारी साड़ियाँ इसमें ऑर्गेनाइज हो सके।
तो इसके लिए हमें लेना है पेटीकोट।
तो यहाँ आप देख सकते हो पेटीकोट देखिए कितनी बड़ा है और इसमें ढेर सारी आप साड़ियाँ रख सकते हो।
तो देखिए पेटीकोट का जो कपड़ा होता है वो रियोन कॉटन में होता।
तो जो भी हमारी हेवी वाली साड़ियाँ होती है वो अगर हम इसमें रखेंगे तो साड़ियाँ क्या है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, क्योंकि पेटीकोट का जो कपड़ा होता है वो कॉटन पोपलिन में होता है और हेवी साड़ियाँ वर्क वाली जो साड़ियाँ होती है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। इस तरह से आप ढेर सारी साड़ी पेटीकोट में रख सकते हो। रखने के बाद देखिए आप इस तरह से इसको फोल्ड करके अच्छे से कवर कर लीजिए और फिर ये जो नीचे का पार्ट है वो अंदर की तरफ देखिए इसके डाल दीजिए। अब ये जो डोरी है इसको खींच लीजिए, आप देखोगे कि बहुत ही बढ़िया से ये पैक हो जाता है। तो इस तरह से आप साड़ियाँ रखोगे तो साड़ियाँ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो ज़रूर आप इसको ट्राई करिएगा। अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। जब भी हम तेल का टीन खरीदते हैं तो ये जो कार्टून आता है वो उसके साथ में आता है, हमारे पास ऐसे ही पड़ा होता है। तो आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया तरीका बताती हूँ इसको यूज़ में लेने का। इसके लिए आपको सबसे पहले चाहिए होगी एक पुरानी गाउन। अगर आपके पास पुरानी गाउन है तो ले लीजिए, नहीं तो आप कोई भी शर्ट या फिर कुर्ता जो होता है वो भी आप यहाँ पे ले सकते हो। लेने के बाद देखिए मेरे पास इस तरह की एक गाउन है तो मैं इसको निकाल लेती हूँ। इस तरह से नीचे की साइड से हमें खोल लेना है। खोलने के बाद ये जो कार्टून है इसको हम अंदर की तरफ देखिए इस तरह से डालेंगे। और फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। अगर आप वीडियो को स्किप कर दोगे तो क्या पता आपके कोई काम आने वाली टिप्स आपसे मिस हो जाए। तो चलिए यहाँ देखिए मैंने नीचे की साइड में अच्छे से इसको लगा दिया है। अब देखिए जो ऊपर का पार्ट है इसको हम इसके अंदर डाल देंगे कुछ इस तरह से।
और जो भी एक्स्ट्रा है आप देखिए इस तरह से इसको एक साइड में कर लीजिए और फिर आप चाहे तो सेफ्टी पिन इस पर लगा सकते हो ताकि ये अच्छे से कवर हो जाए, बिल्कुल भी इसमें सलवटें ना आए। तो यहाँ देखिए मैंने इस तरह से सेट कर लिया है। अब जो भी ये एक्स्ट्रा में नीचे की साइड है इसको हम देखिए नीचे की तरफ कर देंगे। अब देखिए आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से ये कवर हो चुका है। ना तो हमने कोई सिलाई की है, जो भी था वो मैंने एक साइड में करके सेफ्टी पिन से इसको कवर कर लिया है। अब देखिए देखने में कितना सुंदर लग रहा है। तो चलिए अब हम इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो हमारे पास देखिए सर्दियों में बहुत से कपड़े ऐसे होते हैं जिनको हम हर रोज़ नहीं धो पाते हैं और फिर वो इधर उधर बिखरे रहते हैं। तो क्यों ना हम इसमें ये सारे कपड़े को डाल दें और इस तरह से देखिए अगर हम रखेंगे तो एक तो कपड़े हमें एक ही जगह पे मिल जाएंगे जो भी धोने वाले कपड़े हैं। और देखिए जब भी हम कपड़े धोते हैं तो इधर उधर ढूंढना पड़ता है, तो क्यों ना हम इस तरह से कपड़े को रखें, तो इससे हमारा टाइम भी बचेगा और मेहनत भी। तो है ना बहुत ही यूज़फुल, ज़रूर ट्राई करिएगा। अगला मेरा टिप होगा देखिए टैग को लेकर। जब भी हम रेडीमेड कपड़े खरीदते हैं तो ये टैग लगा रहता है और जो ब्रांडेड हम कपड़े खरीदते हैं तो उससे तो अच्छा ये टैग आने लगा है। और इस तरह के जो टैग होते हैं हमारा जी नहीं करता है इसको फेंकने के लिए। तो आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया तरीका बताती हूँ, तीनों की अलग अलग करना क्या है कि इसमें देखिए तीन ऐसी चीज़ें आती है। एक तो ये डोरी आती है, इसमें एक देखिए इस तरह का ये ये बटन टाइप का लगा रहता है, तो ये बहुत हमारे काम भी आती है। इस तरह की डोरी बहुत ज़्यादा मजबूत रहती है, तो इनको हम अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ मैं एक आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आपको क्या करना है कि देखिए ये खुल भी जाता है, बंद भी होता है, तो बहुत ही बढ़िया ये डोरी है। तो इसको देखिए हम इस तरह की जो छलनी होती है या फिर कोई भी छलनी वगैरह चम्मच वगैरह होता है, तो उसमें क्या है कि ये जो होता है टंगने वाला, तो इसमें देखिए छोटा सा छेद होता है, वो अच्छे से कील में नहीं आता है। तो आप देखिए ये डोरी इसमें लगा लीजिए और अच्छे से आप इसको बंद कर दीजिए। अब देखिए आप कील चाहे कितनी भी बड़ी हो कहीं पर भी, तो आप इसको हैंग कर सकते हो। तो कितना बढ़िया तरीका है, इस तरह से आप डोरी को यूज़ में ले सकते हो। अगला देखिए टेक के चार पांच इस तरह के पीस आते हैं। तो ये जो हार्ड है और देखने में भी सुंदर लग रहा है, तो इसका हम यूज़ करेंगे। हमारी जो चाबियों का कड़ा होता है, तो ये जो चाबी कड़ा होता है इसका एक देखिए टैग लगा होता है, वो निकल चुका है और ये देखने में बस सुंदर नहीं लग रहा है, तो इसके हम ये लगा देंगे। इससे क्या है कि ये हमारा जो चाबी कड़ा जो हम नया लेके आते हैं सेम वैसे ही ये लगेगा। आप चाहे तो ये बड़ा भी लगा सकते हो या फिर आप इस तरह का ये छोटा लगा लीजिए। आप देख पा रहे हो जब भी मैं इसको डाल रही हूँ तो आसानी से देखिए ये इसके अंदर आ जा रहा है। तो इसका मतलब यही है कि ये हमारे जो चाबी का कड़ा है ये इसमें अच्छे से फिट रहेगा, क्योंकि ये मजबूत भी है, तो बिल्कुल भी ऐसा ख़राब होने वाला या फटने वाला नहीं है। तो ज़रूर आप इस तरह से इसको ट्राई कर सकते हो। अगला देखिए हमारे पास जो टैग होते हैं इसमें और भी ऐसे होते हैं जैसे कि प्लास्टिक के होते हैं इस तरह का। इसका देखिए हम बहुत तरीक़ों से इसका यूज़ कर सकते हो, जैसे कि हमारे इयरिंग होते हैं तो वो आप इसमें लगा सकते हो। बहुत ही बढ़िया तरीका है। और देखिए इयरिंग जो होते हैं ये इस तरह के ही टैग में आते हैं, तो क्यों ना हम इस तरह से इसको यूज़ कर लें। तो है ना बहुत ही यूज़फुल, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। देखिए हमारे पास बहुत से ऐसे स्वेटर होते हैं, छोटे हो जाते हैं, पुराने हो जाते हैं, या फिर हम उन्हें पहनना पसंद नहीं करते हैं, तो हम उस स्वेटर का क्या करें। तो हम लोग क्या करते हैं, या तो कहीं बैग में डालकर इसको रख देते हैं जिससे और भी ज़्यादा भीड़ हो जाती है, या फिर हम इनका बना लेते हैं पोचा। तो ये कोई काम का नहीं आता है। आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया तरीका बताती हूँ। जिनके भी घर में छोटे बच्चे रहते हैं उनको ये टिप बहुत ही काम आने वाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें एक लेना है आटा बैग और इस आटे बैग को हमें डाल देना है स्वेटर में। तो देखिए नीचे से हमें इसको डाल देना है कुछ इस तरह से। यहाँ मैंने इसको सेट कर लिया है। अब देखिए जो इसकी बाजू है वो हम अंदर से इसको निकालेंगे कुछ इस तरह से, और इस बाजू को हमें अंदर की तरफ कर देना है फोल्ड। और सेम हम दूसरी साइड की भी बाजू को अंदर की तरफ लेके आएंगे और इसको भी हमें अंदर की तरफ थोड़ा फोल्ड कर देना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि सभी के लिए वीडियो काम आए। तो यहाँ देखिए मैंने अच्छे से ऊपर की साइड में सेट कर दिया है। अब हम देखिए अच्छे से पूरी बॉर्डर को हम सी लेंगे ताकि ये जो हमने कवर डाला है वो अंदर ही लेना। अब देखिए हम इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो जिनके भी घर में छोटे बच्चे रहते हैं तो बेड पे सुसु पोटी कर देते हैं और जिसकी वजह से पूरा गिद्दा क्या है ख़राब हो जाता है, बेड स्मेल आने लगती है। तो आपको क्या करना है कि ये देखिए छोटे बच्चों के लिए बिस्तर हम बना सकते हैं। इस तरह का जो अगर बिस्तर होता है तो सर्दियों में भी देखिए गर्म रहता है और बच्चे अगर सुसु पोटी करेंगे तो इसी में हो जाएंगे, बेड बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो है ना बहुत ही यूज़फुल तरीका। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टिप्स की तरफ। यहाँ देखिए मैंने एक ले लिया है पुराना स्वेटर, और पुराना स्वेटर हमारे कोई काम का नहीं आता है। हम क्या करते हैं इसको पोचा बनाने में या फिर कहीं पर इसको रख देते हैं, तो इससे तो हमारे घर में और ज़्यादा भीड़ हो जाती है। तो इसका हम देखिए बहुत बढ़िया आपको तरीका बताने वाले हैं। आपको क्या करना है कि बाजू को देखिए पहले अंदर की तरफ कर लीजिए कुछ इस तरह से। अगर आपके पास में कोई पुराना स्वेटर है, टी शर्ट है गर्म इस तरह का, तो कोई सा भी आप ले सकते हो। यहाँ मैंने बाजू को अंदर की तरफ कर लिया है। अब देखिए हमारे पास जो पिलो होता है, हम बेड पे तो देखिए ब्लैंकेट कुछ भी लगा लेते हैं, लेकिन हमारा जो पिलो होता है वो ठंडा रहता है सर्दियों में। तो इसको गर्म करने के लिए हम कोई भी पुराना स्वेटर पिलो को पहना लेंगे, जिससे क्या है कि एक गर्म पिलो बन के तैयार है। तो बहुत ही यूज़फुल है। इस तरह से पुराने स्वेटर का हम यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला useful tips.
यहाँ मैंने लिया है बिंदी का पत्ता और देखिए आप देख पा रहे हो ये कितना हार्ड और बढ़िया क्वालिटी का है। तो क्यों ना हम इसको यूज़ कर ले। इसका यूज़ मैं आपको बहुत ही बढ़िया बताने वाली हूँ, तो आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। तो इसको हम यूज़ कैसे कर सकते हैं? तो देखिए हमारे पास जो इम्पोर्टेंट कागज़ होते हैं, इस तरह के जो कार्ड होते हैं, डॉक्यूमेंट्स होते हैं छोटे छोटे जो भी हमारे आईडी कार्ड होते हैं, हमारे जो पैन कार्ड होते हैं, बहुत से इस तरह के कार्ड होते हैं, तो इनको हम रख सकते हैं इस तरह के कवर में। ये बहुत ही बढ़िया तरीका है और देखिए एक तो ये इधर उधर नहीं बिखरेंगे और देखने में बहुत ही आसान होगा। तो कितना बढ़िया तरीका है, ज़रूर आप इस तरह से ट्राई कर सकते हो। तो है ना बहुत ही यूज़फुल। अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल। अलग अलग डिज़ाइन की चूड़ियाँ लाना सभी को पसंद रहती है। महिलाएँ चाहे कितनी भी चूड़ियाँ हो क्यों ना हो, देख लेते हैं डिज़ाइन और लेके आ जाते हैं और हमारी चूड़ियाँ इतनी बढ़ जाती है और फिर ये जो पुरानी चूड़ियाँ होती है हम उनको रख देते हैं। तो ये जो मेटल की चूड़ियाँ होती है इनका हम अलग अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। एक आइडिया मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। आपको क्या करना है, ये जो मेटल की चूड़ियाँ होती है इसको आप देखिए इस तरह से कट कर लीजिए। आप चाहे तो प्लास से कर सकते हो, लेकिन मेरे पास अभी देखिए प्लास नहीं है तो मैं सीधा ही इस तरह से इसके दो टुकड़े कट कर लूँगी। फ्रेंड्स आप जब भी ये काम करें थोड़ा ध्यान से करिएगा। अगर आप प्लास से कर रहे हो तो ये आसानी से हो जाएगा, लेकिन जब आप हाथ से करोगे तो थोड़ा टाइम आपको लगेगा। अब देखिए आपको क्या करना है, इसका शेप हमें कुछ इस तरह से बनाना है। देखिए इस तरह से, तो ये देखिए एस शेप का ये बन चुका है कुछ इस तरह से। और सेम हम दूसरा टुकड़ा जो हमने कट किया है उसका भी हम इस तरह से ही बना लेंगे। यहाँ देखिए मैंने दो ये एस बना लिए हैं। तो अब हमारे पास दो तीन चूड़ियाँ हैं, तो ये छः सात हम इस तरह के शेप बना लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने इतने सारे बना लिए हैं। अब देखिए हमारे पास जो हैंगर है वो आप ले लीजिए, और हैंगर हमारे पास अलग-अलग तरीके की होती हैं। देखिए ऐसा भी होता है और एक देखिए ये बंद वाला भी होता है। तो आपको ये वाला हैंगर लेना है। इसमें देखिए आपको जो आपने ये डिज़ाइन बनाई है वो आप इसमें लगा दीजिए हैंगर में, और थोड़ा इसको ऊपर से बंद भी कर दीजिए हाथ से ताकि ये निकले ना। तो सारे को हम इसमें लगा देंगे। तो यहाँ देखिए जितने भी मैंने ये बनाए हैं वो सारे मैंने हैंगर में लगा दिए। अब देखिए हम चाहे तो इसको रूम में लगा सकते हैं या फिर हम किचन में लगा सकते हैं, जहाँ पर भी आपको ज़रूरत है वहाँ पर आप ये लगा दीजिए। जैसे कि मुझे ज़रूरत है ये किचन में, तो यहाँ देखिए ये गीज़र लगा हुआ है, कोई कील नहीं है तो मैं इसी में यहाँ पे लगा लेती हूँ। और गीज़र देखिए मेरे एकदम सिंक के ऊपर है। तो अब देखिए मैं इसको यहाँ पे लगा लेती हूँ। अब हम इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं? तो जब भी हम बर्तन धोते हैं, जैसे कि ये कप हुए, तो इन कपों को धोने के बाद हम क्या है कि इनको सेफ़ जगह पे रखना चाहते हैं। अगर हम सभी बर्तनों के साथ में इसको रख देंगे तो ये कप क्या है, झड़ जाएँगे। तो इनको हमें अलग से ही रखना पड़ता है। तो क्यों ना हम ये स्टैंड बना लें और जितने भी हमारे कप है धो धो के सीधा ही हम यहाँ पे लगा दें। तो कितना बढ़िया तरीका है देखिए। आपको ये तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ मैंने एक ले लिया है बोतल। आपके पास जो भी बोतल है वो आप खाली बोतल यहाँ पे ले लीजिए। लेने के बाद देखिए हमें क्या करना है, ये जो लाइन बनी हुई है यहाँ से आपको कट करना है। तो देखिए मेरे पास पहले से ही ये शैम्पू की बोतल है, इसको मैंने ऊपर से कट कर लिया है। नीचे का जो पार्ट है ये हम देखिए पानी लेने में जब भी हमें नहाना होता है, कभी कभार हमारे पास नहाने वाला जो जग होता है वो नहीं मिलता है, तो उस टाइम हम ये शैम्पू का बोतल भी कट करके इसको यूज़ में कर सकते हैं। क्योंकि मैंने ये यूज़ किया है तभी देखिए इस तरह का ये इसमें साबुन जमा हुआ है। और ऊपर का जो पार्ट है इसका हम देखिए कैसे यूज़ करेंगे, तो इसका हम अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं एक आपको तरीका बताऊंगी, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और अभी देखिए सर्दियाँ हैं तो सर्दियों में आपको काम भी तो करना क्या है, यहाँ देखिए हमने एक चाकू को कर लिया है गरम और कुछ इस तरह से आपको होल बनाने हैं। यहाँ पे देखिए आप देख सकते हो इस तरह से, आप चाहे तो कील को भी गरम करके और यहाँ पे छेद बना सकते हो। तो थोड़ा-थोड़ा गैप रख के देखिए यहाँ पे आपको पूरी गोलाई पे ये बना लेने हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं चाकू से इसको इस तरह से देखिए गरम करके गोल घुमाऊंगी तो ये अच्छे से छेद बन जाएंगे। तो यहाँ देखिए मैंने पूरी गोलाई में ये पूरे छेद बना लिए हैं। बनाने के बाद हमें चाहिए चूड़ियाँ। तो हमारे पास जो मेंटल वाली चूड़ियाँ होती है, ख़राब पुरानी चूड़ियाँ, वो आप ले लीजिए। तो देखिए कितनी पुरानी चूड़ियाँ हैं और इस तरह की चूड़ियाँ अगर आपके पास में हैं तो ले लीजिए, नहीं तो आप पुरानी जो चूड़ियाँ नहीं पहनती है वो भी यहाँ पे ले सकते हो। तो मेंटल वाली चूड़ी को देखिए आप इस तरह से कर लीजिए। अगर आपके पास प्लास है तो आप प्लास से भी कर सकते हो, लेकिन मेरे पास अभी देखिए प्लास नहीं है तो मैं इस तरह से इसको करूँगी तो ये अच्छे से टूट जाएगी। तो दो टुकड़े आपको एक चूड़ी के करने हैं। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और जिन्होंने भी पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है उनको दिल से धन्यवाद। और अब देखिए मैंने दो पार्ट चूड़ी के कट कर लिए हैं। अब हमें एस शेप का इसको बना लेने हैं। देखिए कुछ इस तरह से, तो ये आसानी से बन जाते हैं। आप प्लास से करोगे तो बहुत आसानी से ये बन जाएंगे। यहाँ थोड़ी मुझे मेहनत करनी पड़ रही है क्योंकि मैं हाथ से कर रही हूँ और जब भी मैं हाथ से कर रही हूँ तो मुझे ये भी डर लग रहा है कहीं हाथ में लग ना जाए। तो आप भी थोड़ा करें तो ध्यान से करिएगा। अब देखिए मैंने दो शेप इस तरह से बना लिए हैं। तो चलिए जितने भी मुझे चाहिए उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे देखिए एस शेप के बना लिए हैं कुछ इस तरह से। अब देखिए करना क्या है, यहाँ मैंने बोतल पे जो छेद बनाए हैं उसमें हम ये एस को देखिए इसके अंदर इस तरह से लगा देंगे। लगाने के बाद देखिए जो अंदर का है वो हमें थोड़ा इसके देखिए इस तरह से चिपका लेना है ताकि ये खुले ना। तो सारे के हम इसी तरह से पूरे में ये लगा लेंगे। देखिए कुछ इस तरह का ये शेप बनेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास बहुत से ऐसे सामान होते हैं, कबाड़ होते हैं, जिनको हम बेकार समझकर फेंक दिया करते हैं, लेकिन वही कबाड़ हमारे बहुत से काम आसान कर देते हैं। जैसे कि यहाँ हमारे पास देखिए जो पुरानी चूड़ियाँ होती है, बेकार जो बोतल होते हैं खाली, उनको भी हम बेकार समझकर फेंकते हैं, लेकिन कोई सामान ऐसे होते हैं जिनका हम फिर से रीयूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने इस तरह का एक बना लिया है और अब हम लेंगे इसका ढक्कन, और ढक्कन में भी देखिए हमें एक छेद बना लेना है। और छेद बनाने के बाद देखिए एक चूड़ी हम और लेंगे, टूटी हुई चूड़ी को, और इस तरह से नीचे से हम थोड़ा गोल कर लेंगे और अंदर से हम देखिए इस तरह से इसको डालेंगे। डालने के बाद हम एक हैंगिंग इसको बना लेंगे, कहीं पर भी हम इसको हैंग कर सकते हैं। तो ये हमारा बनके तैयार है। इसका हम यूज़ कैसे करेंगे, तो चलिए इसको हैंग कर देते हैं। अब हमारे पास देखिए जो दुपट्टे होते हैं, बेल्ट होते हैं, टोपी वगैरह कुछ भी आप इसमें हैंग कर सकते हो। देखिए आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीका है और बहुत ही देखने में सुंदर भी लग रहा है। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि ये ख़राब दिख रहा है। आप देख सकते हो जो भी मेरे पास दुपट्टे थे, बेल्ट थे, वो मैंने इसमें लगा दिए हैं। आप चाहे तो बच्चों के कार्ड भी लगा सकते हो या फिर जो बच्चों की यूनिफॉर्म होती है आप वो भी इसमें हैंग कर सकते हो, क्योंकि हम जो धुली हुई नहीं होती है तो उसको हमें इस तरह से ही हैंग करना पड़ता है, समेट के हम नहीं रख सकते हैं। तो आप वो कोई सा भी जो होते हैं कपड़े वो इसमें हैंग कर सकते हो। कितना बढ़िया तरीका है, ज़रूर इसको ट्राई करिएगा। आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट टिप की तरफ। यहाँ मैंने लिए हैं बोतल के ढक्कन। देखिए इस तरह के जो कलर वाले बोतल आते हैं छोटे-छोटे, वो हम खाली होने पर फेंक देते हैं। तो इसी के यहाँ मैंने ढक्कन निकाल लिए हैं। अब हम इसका यूज़ कैसे करेंगे, तो बहुत ही बढ़िया तरीका यहाँ पे मैं आपको शेयर करने वाली हूँ। तो देखिए ये जो दरवाजे होते हैं, ये जब भी दीवार के टच होते हैं, जब भी हमें खोलना होता है तो ये बार-बार में टच होने की वजह से दरवाजे ख़राब हो जाते हैं और दीवार पर लगने से। तो यहाँ हमारे पास जो खाली ढक्कन पड़े हैं वो हम लेंगे और देखिए एक हम ले लेंगे डबल साइडेड टेप। तो यहाँ हम छोटा सा टुकड़ा कट कर लेते हैं। कट करने के बाद यहाँ मैंने लिया है ढक्कन और देखिए ढक्कन की पीछे की साइड में आपको ये इस तरह से लगा देना है। अब दूसरा ढक्कन हम लेंगे और इस तरह से दोनों साइड में हम ये लगा देंगे कुछ इस तरह से। लगाने के बाद एक टेप हमें और लेना है और दूसरी साइड में हम ये टेप को लगा देंगे। लगाने के बाद चलिए हम इसको पेस्ट करेंगे दरवाजे के, जहाँ पर भी देखिए दरवाज़ा टच हो रहा है दीवार के, वहाँ पे हम इसको लगाएंगे। तो कैसे लगाएंगे वो भी आप पूरा देख लीजिए। तो यहाँ देखिए जब भी हम दरवाजे को खोल रहे हैं तो ये सीधा दीवार के टच हो रहा है, तो इसी को हमें यहाँ पे लगा देना है। तो चलिए मैं अच्छे से इसको पेस्ट कर देती हूँ।
अब देखिए ये हो चुका है और अब आप देख सकते हो बिल्कुल भी दीवार के टच नहीं हो रहा है। तो ये है ना बहुत ही यूज़फुल तरीका। इस तरह से आप खाली ढक्कन का यूज़ कर सकते हो। अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। अगला मेरा देखिए होगा कि एक यहाँ मैंने एक ले ली है मोटी चूड़ी। आपके पास इससे भी बड़ी चूड़ी है तो आप वो ले लीजिए। यहाँ मेरे पास इस तरह की है छोटी तो वो ले लेती हूँ। अब देखिए तीन साइड में हमें डबल टेप लगानी है कुछ इस तरह से। लगाने के बाद हमारे पास जो ये खाली ढक्कन है वो आप देखिए इस तरह से इसके ऊपर लगा दीजिए। तो यहाँ मैंने तीन ढक्कन लगा दिए हैं। अब देखिए अब इसको कर लेना है उल्टा और कोई भी दूध गर्म होता है, चाय होती है या फिर सब्जी, वो हम इस तरह से रख सकते हैं। तो कितना बढ़िया हमारा एक स्टैंड बन के ये तैयार है। आप देख सकते हो कितना बढ़िया देखिए ये ठहर चुका है। तो है ना बहुत ही यूज़फुल तरीका। इस तरह से आप ढक्कन का यूज़ कर सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप्स। यहाँ देखिए मैंने लिया है खाली रेफर। साबुन का जो रेफर होता है ये थोड़ा स्मेल भी करता है। आप चाहे तो इसमें सोक्स डाल के रख सकते हो अगर सोक्स में बदबू आ रही है तो। और यहाँ मैं देखिए दूसरा आपको तरीका बताने वाली हूँ। क्या करना है कि इसका जो रेफर है अंदर का वो मैंने पहले से ही निकाल के रख दिया है। अब हम लेंगे डबल साइडेड टेप। और फ्रेंड्स इसका हम अलग अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो ड्रेसिंग टेबल पे भी इसको लगा सकते हो, वहाँ पे आप कंघियाँ, छोटे क्लिप, रबड़ कुछ भी उसमें डाल सकते हो। यहाँ देखिए मैं किचन में इसको लगा रही हूँ क्योंकि मुझे किचन में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो यहाँ देखिए अब हमारे पास जो चम्मच होते हैं वो बार बार भी हमें चाहिए होते हैं। कोई भी अगर बड़े बर्तन के नीचे आ जाते हैं तो आसानी से नहीं मिल पाते हैं। तो आप देखिए सामने ही ये रख दीजिए, बच्चे भी आसानी से ले पाएंगे। तो है ना बहुत ही यूज़फुल तरीका। आपको ये तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कर ले। यहाँ मैंने लिया है बॉडी लोशन का डिब्बी और ये जो खाली होता है तो हम सभी फेंक देते हैं। देखने में बहुत ज़्यादा क्यूट भी है और मजबूत भी। तो सोचा मैं इसका कैसे रीयूज़ करूं। आज जो यहाँ पे बताने वाली हूँ आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आने वाला है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। यहाँ मैंने देखिए फोक को कर लिया है गरम और, और अब हम देखिए नीचे की साइड में इसमें देखिए इस तरह से छेद बनाएंगे। आप चाहे तो सुई को भी गर्म करके बना सकते हो या फिर आप कील से भी बना सकते हो। मैं यहाँ पे देखिए फोक से बना रही हूँ ताकि एक साथ ही ये छेद बन जाए और बनाने में भी आसानी हो और बराबर में भी बने। तो यहाँ देखिए कुछ इस तरह से मैंने बना लिया है। अब करेंगे क्या, ये जो स्टिकर है वो भी हम निकाल देंगे ताकि देखने में ये सुंदर लगे। आप चाहे तो इसको रख भी सकते हो, लेकिन यहाँ मैं इसको निकाल देती हूँ। तो ये आसानी से देखिए निकल जाता है। अगर आप चाहे तो गर्म पानी में इसको खोल के डाल दीजिए, फिर भी ये आसानी से निकल जाता है। यहाँ मैं देखिए निकाल के और अच्छे से इसको साबुन से गर्म पानी से धो लेती हूँ। धोने के बाद हम देखेंगे कि इसका हम यूज़ कैसे करेंगे।
तो यहाँ मैंने अच्छे से इसको वॉश कर लिया है। अब देखिए हम इसमें डालेंगे नमक और नमक डालने के बाद इसको हम बंद करके रख देंगे डाइनिंग टेबल पर। आप चाहे तो किचन में रख सकते हो, कहीं पर भी आप इसको रख सकते हो। तो चलिए मैं इसमें डाल देती हूँ नमक। आप चाहे तो चाट मसाला डाल सकते हो या फिर पिज़्ज़ा की जो मसाले होते हैं वो भी आप इसमें डाल सकते हो। तो ये अलग-अलग तरीके से हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने नमक डाला है और आसानी से ये नमक आ रहा है। तो ये हमारा एक नमकदानी बन के तैयार है। देखिए इस तरह के देखने में भी सुंदर लगते हैं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता है कि ये हमने घर पे बनाया है। तो कितना बढ़िया दिखने वाला है। देखिए ज़रूर आप ट्राई करिएगा। आपको ये आइडिया कैसा लगा? तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको सबसे यूज़फुल टिप्स कौन सी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे यूज़फुल वीडियो के साथ। Bye bye, take care, thank you for watching.